अधिश्टाता मोधिया मैं बहुत आपका अभारी हूँ कि संसत के समक्ष भारत के राष्टपती के विवासर पर हमारे दल के दौरा लॉकेट चेटे जी की दौरा धन्यबाद प्रस्ताव प्रस्तुत किया गया और स्री विरेंजी ने उसका समर्थन किया है मैं उसके समर्थन में आपने आउसर मुझे दिया और महामहिम की जो राष्टपती का विवासर होता है वो सरकार की नीतियों का दस्तावेज होता है सरकार के कारिक्रमों की रूप रेखा होती है सरकार की उपलब्धियों का बेवरा होता है और सरकार के भविश्य का रोड मैप होता है और यकीनन इस बार तो कोरोना की वैस्विक चुनवती के बाद जब पूरी दुनिया ठहराव की इस्तिती में हो गया हो पूरे विस्व में लागडाउन हो ऐसी परिस्थितियों का पूरे विस्तार से हमारे सदस्यों ने सत्ता प्रितिपक्ष ने भी जिकर किया कि किस तरह से बड़े से बड़े योरप के USA जिसको बहुत दुनिया के प्रगसील और बहुत सम्रिदसाली देश कह रहे थे उन देश के सामने भी उस कोरोना वैसिक की चुनोतियां जो आई किस तरह से लगता था कि USA योरप के वो देश लाचार है और जहां हम South East Asia के देश में थे उस South East Asia के देश में भी जिस तरह से आधनी प्रधानमंती नरेंद मोदी जी ने अपने देश में उस कोरोना के जो वैसिक चुनोति को भारत में जिस तरह से 130 करोन देश बासियों को ले करके मुकाबला किया आज पूरी दुनिया में बात साफ हो गई है कि जो काम अमेरिका नहीं कर पाया, योरप नहीं कर पाया, इंग्लेंड, फ्रांस नहीं कर पाया वो नरेंद मोदी के नेतुत में भारत ने करके दिखा दिया है यह बात पूरी दुनिया के संब़ाइए और यह बात इसलिए नहीं कि मैं हमारी पार्टी सरकार में है प्रधानमंत्री है तो आज मैं उनकी बात कर रहा हूँ आज उस कोरोना की चुनवतियों में जब वाकई दुनिया के सामने एक चुनवती थी तो दुनिया का इस बोहान से निकला डबलू एचो ने हमको फर्वरी में आगाह किया मैं उस विस्तार में जाना चाहता हूँ डॉक्टर हरसवर्धन जी ने फर्वरी से ही थर्मल स्क्रीनिंग एरपोर्ट से ले करके जिस तरह से 23 मार्च का जिकर हुआ वो सारे सिलसिले वार हुआ और दुनिया के उस कोरोना की चुनवती में नरेद मोदी जी के नित्त का और जिस तरह से कोरोना की वैस्जेश कुनवती का भारत में मुकाबला हुआ ये तारीफ आज केवल भारत में नहीं हो रही है जो दुनिया का सबसे बड़ा तो यह मैं समझता हूं कि यह सम्मान जो उन्होंने किया है और उन्होंने कहा डिरेक्टर जनल अगनाईजिसन नेम टेड्रोस अन्वान गेवरियास तो यह डिरेक्टर जनल वर्ल्ड हैल्थ अगनाईजिसन का यह भारत के बारे में कहना यह केवल भारत के लिए रिमार्क नहीं था यह पूरी दुनिया के निगाहों में भारत का सम्मान बढ़ाने वाला था नरेंद मोदीजी के नित्यत को एक शंता प्रदान करने वाला था IEM F नी कहां IEM F Chief Pragya India decisive step to deal with the pandemic MF Chief Christiania Jirjiwia has praised India for taking very decisive step to deal with the coronavirus pandemic and its economic and its economic consequences ask the country to do more this year to support and accelerated transformation of the economy जो एक International Monetary Fund है, दुनिया का एक सबसे बड़ा संगठन है IMF, उस दुनिया के संगठन ने तारीफ किया कि आज भारत में इस कोरोना के वाईरस में बहुत प्रभावसाली धंग से, सक्षम धंग से, नरेंद मोदी जी के नित्युत की सरकार ने निर्ने लिये हैं और उस पेंड परणाम आ रहे थे, उसके संबन में भी और करने का उन्होंने निर्ने लिया कि आर्थिक भी गद्विधियां और आर्थिक विवस्ता में भी हमारी GDP या दुनिया के सामने, हम जो आज निर्भर की बात ही मैं आऊँगा, उसके में भी हमारी तारीफ हुई है, तो मैं समझत हुँ कि बात आज करते हैं लोग कि आप किसी एक ने कर दिया तो उसके पीछे हम पढ़ गए, USA ने क्या कहा, जो USA जिस तरह से आप देख रहे थे, डेथ हो रही थी, जिस तरह से मरीजों की संख्या बढ़ रही थी, उन्हों ने भी किया, we applauded India's role in global health, sharing millions of doses of COVID-19 vaccine in South Asia, India's free shipments of vaccine begin with Maldiv, Bhutan, Bangladesh and Nepal and will extend to others the South and Central Asia Bureau of the US State Department Twitter account. USA के Twitter account से भारत ने में हम कोरोना वैस्टिक में अपने सरकार अपने देश के 130 करोण देशबासियों की जिंदगी की हिफाजत का संकल्प तो पूरा करी रही है, उसके साथ मालदी, भूटान, बंगला देश, नेपाल, इन देशों के भी जिंदगी बचाने का काम भारत की सरकार ननेद मोधी के नितित में कर रही है, उस कोरोना की चुनोतियों को लेकर के, इंडिया जे ट्रू फ्रेंड, ये कहा USA ने, इंडिया जे ट्रू फ्रेंड, यूजिंग इटसे, फार्मा टू हेल्प दा ग्लोबल कम community, हम जो बस्दयो कुटुमबकम की बात करते थे, एक लगातार कि हम पूरे विश्व को एक कुटुम मानते हैं, पहली बार जब को एक कोरोना ने बुहान से निकल करके पूरी दुनिया को, पूरी दुनिया के सामने एक चुनोती की, तो उस बस्दयो कुटुमबकम को किसी ने चरितार्थ किया, तो वो भारत ने चरितार्थ किया है, हमारी सरकार ने किया है, कि हम क्यों भारत की लोगों की जिंदगी नहीं बचाएंगे, बलकि पूरी दुनिया के लोगों की चिंता करेंगे। Bill Gates Foundation पूरी दुनिया में काम करता है। उन्हों ने कहा इसे ग्रेट तो सी इंडिया लीडर्शिप इन साइंटिफिक इनोवेशन और बैक्सीन मैनुफेक्ट्रिंग केपबिलिटी एज द वर्ड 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 तो एंड द कोविड नाइटीन पैंडमिक। बिल गेट्स को चेर अप दे बिल मेलिंडा गेट्स फाउंड़िशन आज उन्हों ने तारीफ कि और यहां पर आप आलोचना करते है और जब पार्लिमंट्री स्टेंडिंडिंग कमेटी के चेर्मन है कांगरेस के सिही अनल सरौच जी जब Parliamentary Standing Committee की होगी, उसकी रिपोर्ट आएगी, मैं उनको धन्यवाद दूँगा, तो उन्हों ने कहा दा, आनल सर्मा जी लेट Parliamentary Standing Committee on Home Affairs presented report on management of COVID-19 pandemic, उन्हों ने एक रिपोर्ट जो प्रस्तुत किया सदन में, कि management of COVID-19 pandemic and appreciated the efforts of the center for controlling the spread of the novel coronavirus, तो आज coronavirus को रोकने में ये सरकार जिस तरह सक्षम हुई है, मैं समझता हूँ कि सदन में आप आलोचना कर रहे हैं, और आपके उस सदन के उपनेता आज सरकार की तारीफ कर रहे हैं, तो कम से कम कथरी करनी में अंतर होना जीए, मैं आज कहता हूँ, कि आज इस कोरोना के बाद, निश्चित तोड से चुनवती आई और लगातार प्रधानमंती जी कहते थे कि चुनवती को आउसर में बदलना होगा अखिर उन्हों किस संदर में कहा कि चुनवती को आउसर में बदलना होगा इसलिए उन्होंने कहा क्योंकि जिस समय चुनवती हुई हमारी लॉकेट बहन ने बड़े विस्तार से कहा PP kit के बारे में इनके 95 के बारे में लेकिन यह सही है कि हम उस समय एक भी PP kit नहीं बना रहे थे उस समय भी जब Corona virus को PP kit दे करके Corona के मरीजियों को COVID के मरीजियों को देखभाल करने के लिए doctors को paramedical को अके दिया जा रहा था तो वो चाइना से PP kit आ रहा था और जो PP kit आया वो भी गुडवत्ता परग नहीं था, Indian Medical Council of Research, IMCR ने कहा ये घटिया है, उसको रिजक्ट कर दिया, चाइना की उस कंपनी को ब्लैक कर दिया, उसमें चुनवती लिया, एक तरफ कोरोना की चुनवती से जूज रहते और ये संकट कि हमारी निर्भरता दूसरे द देशों पर निर्भरता कम करेंगे, अपने आज निर्भरत की तरफ बढ़ेंगे, और COVID के उस चुनवती के बावजूद भी हम आज निर्भर नहीं हुए, आज साड़े 5 लाग PP kit बना रहे हैं, दूसरे देश को भी देने का काम कर रहे हैं, तो निसन दे वो आज निर्भर भारत की तरफ बढ़ने का एक कदम था, जिस तरह से आप कहते हैं, कि उस चुनोतियों को उसर की बात, आलूचिना की बात आप कर रहे हैं, मैं कहना चाहता हूँ, कि इस COVID-19 में जब प्रधानमंती ने कहा, कि आज चाइना से बहुत सी कंपनियां, आज दूसरे देश में ज देशन हो, और उस most favorite destination भारत को बनाना होगा, कि यह अवसर है, कि चाइना से, वहां से निकली हुई कंपनियां या जो foreign investment आए, वो ताइवान में ने जाए, वो जेपान में ने जाए, कोरिया में ने जाए, या USA या या यो यो योरोप में ने जाए, बलकि वो भारत में प्यास किया, लगातार हमारी सरकार, हमारा विदेश मंत्राले, PMO और सब ने किया, और उसका नतिया है, कि इस एक साल में, जहां इस COVID में हमने लोगों की जिंदगी बचाई, हमारे बैज्यानिकों ने आज वैक्सीन निकाली, आज हम अपने हाँ पे सबसे बड़ा वैक्सि देश की जनता एक आस्वस्त होगी, 130 करोड लोगों को होगा, कि चुनोतियों में भी नरेन मोदी जी की सरकार के प्रयास से, आज पूरी दुनिया में सबसे most favorite destination, foreign investment, उन पूजी निवेश का भारत एक सबसे बड़ा अकर्शन केंदर बन गया है, तो सायद ये निश्चित और से देश की जनता को मोदी जी के नित्यत पे गर्ब होगा, और मैं कहना चाहता हूँ, ये मेरी कोई अपनी report नहीं है, ये report है, United Nations Conference on Trade and Development, और ये उसकी report है, कि जब ये COVID आया, तो इस United Nations Conference की उस Trade and Development की report में, Global Foreign Direct Investment, जो है FDI, वो 42% 2020 में, 2019 के मुकाबले गिरा, और ये केवल डू टू एकोनामिक फाल आउट अफ COVID-19, योरप में, खास्तोर से इंग्लेंड में, और कितना निगेटिव फ्लो हुआ है, United Kingdom में जो फॉरें इन्वेस्मेंट है, इस COVID के दावरान, वो 100% लोवर हो गया, मत United States of America, साइड ड्रॉप फॉर्टी नाइन परसंट, अमेरिका में भी FDI 49% गिर गया, आस्टेलिया साइड डॉप फॉर्टी सिक्स परसंट, आस्टेलिया में 46% की गिरावट आई, नार्थ अमेरिका में 46% की गिरावट आई, कैनाडा में 34% की गिरावट आई, अफरीका में 2019 की तुल्ला में 18 परसंट की गिरावट आई, Asia में 12 परसंट की गिरावट आई, केवल दुनिया में चाइना में 4 परसंट FDI बढ़ा है, इस कोरोना के COVID की चुनावतियों में भी, लेकिन जहां चाइना में 4 परसंट बढ़ा, यौरफ हो, USA हो, जहां सब जगा निगेटिव रहा, सब जगे गिरावट आई, वहीं भारत में 13 परसंट FDI की ब्रिद्धी हुई है, यह United Nations Conference on Trade and Development का, और उस 13 परसंट की देन क्या है? इंडिया जए FDI inflow 2020 is currently 57 बिलियन डॉलर, इन रूपी 4 लाख 37 जार करोड, विचे 13 परसंट मोर देन 2019, तो यह इसकी चर्चा नहीं किया, अधिर रंजन जी कॉंग्रेस के नीता है, एक जिम्हदार और पार्लिमेंटी डिमोक्रसी में जितना, जितना रूलिंग पार्टी का रोल होता, उतना अपूशिसन का भी होता, सेड़ो गुवर्मेंट का काम करती है, उनको केवल आलुचना नहीं करना चाहिए, गुवर्मेंट की उपलबधियों के, गुवर्मेंट की कम्यों को, दोनों की बात की चर्चा करनी जाहिए, और यह किस चीज में हुआ, यह हमारा मैक्सिमम इंबेस्मेंट डिजिटल सेक्टर में हुआ, जिस पर प्रधानमन्ती जी लगाता डिजिटल सेक्टर पर जेम देरें, कम्प्यूटर साफ्ट्वेर में हुआ, हार्डवेर अन सर्विशे सेक्टर में हुआ, और बिच इंक्लूट्स फाइनेंशियल, बैंकिंग, इंसौरेंस, आउट्सोर्सिंग, रिसर्च और डवलम्मेंट, टेक्नॉलजी, टेस्टिंग और अनलसिस, और इसी तरह से डेपार्टमेंट अब प्रमोसर्ण और इंडिश्टी और इंटर्णनेशनल प्रेट सर्विशेज, आज हमारे हम भारत, यह हमारे लिए सौभागी की बात है, और संतोष का विश्ट है पूरे देश के लिए, कि आज भारत फाइनेंशियल सर्विशेज का पूरे विश्टुका हब बनने जा रहा है, यह प्रधानमंत्री नरिद मोदी के निटित में, तो निश्चित तौर से आज हम दुनिया में सबसे ज़्यादा पूरी दुनिया के लोग भारत को एक सुरक्षित देश निवेश के लिए समझ रहे हैं, सबसे ज़्यादा लोग समझ रहे हैं कि यहां हमको एक अच्छा बाता बनना है और इसकी तारीफ जिस तरीके से किया, आज कहते हैं कि क्या किया, एक तरफ चुनवतियां थी, उसके बावजूद भी प्रधानमंत्री गरीब कल्यान पैकेज में, हमने 42 करोन को उस लॉकडाउन के दौरान भी 70,000 डारेक्ट बन्फिट ट्रांसफर इसकीम से हमने ट्रांसफर किया, क्या कहा था, जिस समय कोरोना में लॉकडाउन हुआ, लोग घरों में थे, रेडी पठ्री वालों को दिक्कत हुई, मजदूरों को दिक्कत हुई, पूरे दुनिया में लोग ब्रेट बटर के लिए सडकों प्या रहते, उस समय भी कहा, अगर इस कोरोना की वेशिव चुनावती में एक साल भी अगर लोगों को लागडाउन में रहना पड़ेगा, तो भारत का कोई ब्यक्त भूखा नहीं मनने पाएगा, यह बात प्रधानमंत्री जी ने कही थी, आज मैं कहना चाहता हूं कि उसके बावजूद भी 31,000 करोण केवल जो DBT से डारेक्ट बेंग ट्रांसफर किया प्रधानमंत्री जंधनी उजलाओं में, 21 करोण वो महिलाओं के खातों में गया, इसी तरह से 2800 करोण नेस्टल सेविंग में जो हमारे पंचन में दिया गया उसी दिए, 9 करोण किसानों को प्रधानमंत्री किसान सम्मान नदी में 18,000 करोण दिया, दो करोड लोगों को जिस तरीके से उनके खातों में के ख़जार दिया गया पांच जार करोड इसी तरीके से 9,700 करोड उज्जुला के बनफिसरीज को दिया गया और हम आज कहना चाहते हैं कि रोज जब कॉंगरेस यूपिक सरकार थी तो कोलगेट की चर्चा होती थी कभी ड चालिस में एचेल की अस्थापना हुई थी उस समय सेट वाल चंद हीरा लाल ने किया थी यह रा चंद जी ने किया थी क्याओन मों मिनिस्ट्री आफ डिफेंस के अंडर में आ गया और मिनिस्ट्री आफ डिफेंस में जब अटल जी आये तो उन्होंने एक तेज़स डिपा 45 स्कॉइडन बनाई गया आज बड़े बड़े डील होते थे हम बाहर से जहाज मगाते थे आज तो यह निश्चित तोर से इसका उलेक होना चाहिए कि अब हिंदुस्तान के लोग इस बात पर गर्ब कर सकते हैं कि जो हम हजारों करोन डॉलर में हम देते थे और बाहर से जह आज खरीदने जा रहे हैं भारत का पैसा भारत में और भारत की या यह कंबड़ी उपलब थी है हमारे सवाल पे डिफिस मिनिस्टर साब का जवाब आये था कि हम 101 101 हम अपनी जो रच्छा के उपकरण हैं उन उपकरणों को हम निश्चित तोर से हम अपने देश में ही बना हो सकती तो यह आत निर्भर भारत की तरफ बढ़ रहे हैं पूरे सदन में मुझे लगता है कि राश्ट्पती के अवासरण पे सरकार की उपलबदियों पे कब हम कहते हैं किसानों की चर्चा बार बार होई थी अकिर किसान की चर्चा हो रही थी बार बार कि किसान आंदोलन हो रहा सरकार कुछ कर नहीं रही मैं कह रहा हूं कि जब ये किसान आंदोलन हुआ बिल पास हुआ यहां भी पाच घंटे चर्चा होई थी उस सदन में भी उते हैं मैंने भी भाग लिया था और जब आंदोलन शुरुआ तीन सवाल उठाये गया कहा गया किसान ये बिल अग पार्मिंग का उसमें किसानों की जमीन का स्वामित कॉर्पेट हाउसेच को हो जाएगा इन तीन सवालों को लेकर के आंदोलन हुआ ठीक है ये भ्रम पैदा हुआ उस पे जब किसी मंत्री जी ने कहा यहां तक कि प्रधान मंत्री जी ने कहा कि हमारा MSP जारी रहेगा और इ प्रस्तुत हुई थी 2004 में अटल जी ने उनके आयूक का गठन किया था वो लगातार कॉंग्रेस यूपिय के सरकार में पड़ी रही और वो स्वामी नाथन की रिपोर्ट ये थी कि किसानों की जो उपज है जो उसकी लागत आये उत्पादन मून ले आये उसको डेढ़ पहली बार नरेंदमोदी की सरकार ने देश के किसानों को दिया है मैं दो मिन अपनी बात और कहना चाहता हूँ मैं सोच रहा हूँ कि अखिर हमारे जिम्मदार हैं पार्टी के लोग उन्हों ने इस पे नहीं कहा कि आज प्रधानमंती ने कह दिया बित्रमंत्री ने कहा कि MS आर मन्या और जोडने जा रहे हैं और स्वामित में क्योल क्राप का समझा होता होगा यह सारी बातें अस्पस्ट हो गई उसके बात कहा जा रहा है कि साथ किसानों से बात नहीं हो रही प्रधानमंत्री जी को हंकार है मैं पूछना चाहता हूँ बारह बार किसी मंत्री जी न बात किया कि उसमें कौन सा प्रविधान है संसोधन करने की बात कही आ रही है अहंकार अधीर जी अहंकार किसको कहते हैं अगर अहंकार होता तो आज प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधी में देश के 10 करोन किसानों को जिस तरीके से पहली बार 6,000 अप्रत किसान परिवार को लगातार दिया जारा गाओं के छोटे छोटे जिस तरह से 86% लक्सीमान किसक हैं जिनके पास बीज खात का पैसा नहीं है आज उनको पहली बार सौलंबी बनाने का काम नरिद मोदीजी के सरकार कर रहे हैं मैं एक बात कहना चाहता हूं अपनी बात कि आज अहंकार वो भूल कि जब सरकार में थे परद्धान मंद्री केबिनेट से विधयक पारित करें कजिनी वική सरकार थी और उस विधयक को उनके नेता राहुल गाधी फार देते थे पूरे देश के लोगों को सर्मसार करते थे कि पूरे अपनी सरकार के कानून पारित किये हुए उस विधेव को फाड़ने का काम कर रहे हैं। शायद वो अहंकार था उसको उनको नहीं कहारी उन्होंने कहा पुरे देश की उस आजादी की लड़ाई में योग थे अम्बेदकर जी बने और मैं कहता हूँ अगर अम्बेदकर जी को सम्मान देने की बात थी तो फिर अम्बेदकर जी को ये कांग्रेस को जबाब देना पड़ेगा कि अगर उनके सम्मान दिया था तो नहरू जी की सरकार से सितंबर 1951 में इस थीपा क्यों दिया Ombedkar जीने यह देस की जनता देश की जनता इसका जब आब चाहेगी देश की जनता जबॉब क्योंकि नियुक्त उन्होंने कही है कि आज डाक्टर भीम्राव मेर्तकर जिसको पूरा दिस्थ पूचता जिस तरह से प्रधान मंत्री का मैं मुक्ष मंत्री था तो मैं उस संविधान को सर पे ले करके उस गुजरात की सड़कों पी चलता था उसी संविधान में भारत के हम को या किसी को हम संसलसदस के रूप में या सरकार में या प्रितिपक्ष में आप बैठे हुए उस संविधा काम अगर किया है तो Congress Party ने किया है इसका भी ज़ब दिएगा you must try to listen Mr. Suraj and you must respond either your leader should respond what I have said I think so try to understand twice twice Ambedkar Ji was blocked you have fielded you had fielded candidate against him or you are the responsible who has been sure to defeat Ambedkar Ji. देश माफ करेगा आपको देश माफ करेगा आपने Ambedkar Ji को चुनाओ हरवाया जिस देश को सम्भिधान दिया हो आप आप बात करते हैं, आप आप, I'm not yielding, I'm not yielding, why you are standing, I'm not yielding, मैं एक बात और कह देना चाहता हूँ, नहीं, I'm not yielding, आप, आप उकालत कर रहे हैं, आप उकालत कर रहे हैं, आप, चलिए, मैंने, सुरेश जी, प्लीज बी सीटेट, सुरेश जी, मैं आपसे खना चाहता अपा ने कालत कर दोनै स् function, सुरेश जी प्लीज पी सीटेट, सुरेश I am a local Saint mandar baadak, जी आप खितेट मैंने कर दो किके बात कर दें तो मिनिट्श रहो अछाहता हूँ, उसको फन बात कर दो 1977 by 7 ग्रेटा थनवन की चर्चा हुई या रहाना की चर्चा हुई आज वो उनकी उकालत करने देश उनके पीछे पढ़ गया आज उस किसान फार्मर्स की नीती पे अमेरिका के राष्टपती जो वाइडन ने कहा कि आज उन्होंने का कि इंडियन फॉर्म रिफॉर्म उड इंक्र पूरी दुनिया तरीफ करें और टूल किट में टूल किट क्या है बताना पड़ेगा टूल किट क्या है इनको कॉंग्रेस के नेता को जिसमें step by step भारत के खिलाप एक प्रोपेगंडा की बात कर रहे हुं आज जब भारत की दुनिया में इमेज बढ़ रही हो पूरी दुनिया में घर भारत कि इमेज बढ़ रही हो पूरी दुनिया के च्जेस्ट मैं तारीफ कर रहे हूँ उस समय चाहे ग्रेटा धंवनं सही यह रिहाँ आगर वो टूल किट बना करके और भारत की छबी को दुनिया में प्रॉपीगेंड़ करके खराब करना चाहेंग तो अगर ये भारती हैं तो इनको भारत के साथ खड़ा होना होगा राष्ट वक्त अगर है अन्यका उनकी बात करें आप देखें लता मंगेश कर अधिश्ठाता मौत बहुत जिम्मेदारी बात कह रहा हूं